हेलो फेंट्स, मैंसेल सीय रोही जुशनुई और आज मैं डिस्कस करने वाला बहुत इंपर्डेंट टॉपिक काफी चार्डड अकाउंटेंट्स मुझे फॉन करके पूछने है यूडिन से रिलेटिट प्रॉब्लम्स तो स्टार्ड करते हैं दोस्तों आज की वीडियो लेट्स स्टार्ड दोस्तों आज का जो टॉपिक है हमारा यूडिन से रिलेटिट प्रॉब्लम्स और उनके क्या सोलुशन्स हो सकते हैं केस वन आपने अपना अप्लोट अपलोट कर दिया है अप्रॉब हो गया है आपने यूडिन जण रिल्याय है अलके इस्पेसP scream नहीं बढ़ इस्पेस में आपको लेटर वन पता चलता है कि audit में कुछ problem थी और अब आपको ये audit revise करना पड़ेगा तो उस case में आपको revised audit upload करना है और इस revised audit का लोग में इसे पूछें क्या इसका फिर से यूडिन जनरेट होगा? Yes, revised audit अगर आपका होगा तो यूडिन, fresh यूडिन जनरेट होगा और वो अपडेट होगा otherwise वो pending दिखाता रहेगा C1 आप लोगन करके देखनें तो महाँ पर pen number as it is आता रहेगा कि इसमें आप यूडिन अपडेट करिए और अगर आप अपडेट करना भूल जाते हैं तो वो यूडिन आपका invalid sorry, वो ITR आपकी invalid हो जाएगे तो यूडिन आपको इचीच के लिए रहोगे revise की case में आपको यूडिन जनरेट करना है और update करना है case 2 इसमें आपने audit अपलोड करा है audit uploaded but not approved but आपको पहले ही पता चल गया कि इसमें कुछ problem है but not approved और आपने उसे क्या करा reject कर दिया है तो इस case में क्या यूडिन जनरेट होगा तो answer है इसका no और ये CA का जब आप login करेंगा वहाँ pending भी show नहीं करेंगा क्योंकि हमने पहले ही identify कर लिया है और हमने reject कर दिया है तो उस case में हमें यूडिन जनरेट करने की ज़रूरत नहीं है एक और situation काफी लोग मेरे से पूछ रहे है इसमें basically क्या है audit में आपको कुछ problem मिली किसी point में और आपने अपना audit revise कर दिया बट इस audit को revise करने की वएसे आपकी ITR में कोई भी impact नहीं हो रा तो क्या मुझे अपनी ITR revise करनी चाहिए या नहीं तो इसका आंसर है दोस्तों no अगर आपके audit revise करने की वएसे आपकी ITR पर कोई impact पढ़ ला है तो ही आप अपनी ITR revise करें अदरवाई उसे revise करने की कोई भी जरूरत नहीं है अब एक notice काफी लोग के पास last year आएं साल मुझे पता नहीं आएं नहीं है notice में basically क्या हुआ audit में ATC में CA के article से कुछ mistake हो जाती है बाइचान for example जो ATC था वो 1,40,000 दिखा दिया जाता है वो actual में 1,50,000 होता है तो ITR भरते समें 1,50,000 चला जाता है और audit में ATC चला जाता है जिसकी वएसे assist से की demand generate हो जाती है तो उस case में ऐसा कोई भी scenario हो जकता है कि हमसे reductions कम दिखा दी गए actual में वो जादा है या ITR भरते समें वो जादा मिलती है तो उस case में अगर demand generate होती है तो यहाँ पर आपको क्या करना है अपने audit को revise करना है audit revise करने के बाद आपको reactification में जाना है reactification में जो option आपको select करना है वो reprocess the case ये वाला option select करके case को reprocess कर देना है आप देखेंगे एक दो दिन में जो भी demand आ रही हो वो खतम हो जाएगा तो इस तरह की जो भी problems आ रही है ये इस तरह से solve हो सकती है अब मैं आपको लोगिं करके दिखा देता हूँ देखिए ये मैंने CA portal पर लोगिं कर लिया CA की user id पासवर्ट से अब यहाँ पर हम जाके देख रहे view update login तो यहाँ पर ये जब तक ये आपके update नहीं होने के आपको सारे update करने है चाहिए वो revise हो चाहिए वो आपके original हो यह आपका status क्या होना चाहिए यह status होना चाहिए जब भी आपका no record found यानि it means जब तक यह status लिहाने का जो भी uden आपके pending आ रहे है वो आपको update करने चाहिए क्योंकि अगर आप uden update नहीं करेंगे तो आपकी ITR later on invalid हो सकती है और 30 November इसकी last data update करने की तो अपने uden update करिए I think जो लोगों को problem आ रहे है वो मैंने इसमें cover करी काफी लोगों को इसमें metadata error आ रहे है audit revise करते समय उसकी video मैं already बना चुका हूँ बट काफी लोग में इसमें क्लेम करते हैं जिससे आप अपना revise audit upload कर सकते हैं तो दोस्तो यह एक छोटी सी video थी बट यह वेरी beneficial है आप लोगों के लिए क्यों है beneficial कि काफी लोगों को एक problem सारी मैं देखता हूँ और काफी लोगों को मैं reply नहीं कर पाता हूँ तो इसलिए मैंने एक common video आप लोगों के लिए बनाई है जिससे आप इस video की help से जो भी problems आ रही है वो आप solve कर सकें और दोस्तों अगर इसके लावा कोई और भी problem आपको यूडिन में आती है तो आप मेरे से comment करके या WhatsApp पर पूछ सकते हैं मैं कोशी यह करूँ जल से जल आपकी सारी problems का मैं reply कर सकूँ तो I hope यह आपको वीडियो अच्छी लगी होगी और इस तरह की और भी update आप चाते हैं फिचर में आपको मिलते रहें तो मेरे चैनल को subscribe ज़रूर करिए दोस्तों और इस वीडियो को अपने जो फ्रेंड सर्किल हैं जो चार्जेट अकाउंटर्स भाई लोग हैं हमारे उनसे भी शेयर करिए थैंक यू फॉर वाचिंग इस वीडियो हम मिलेंगे नेक्स वीडियो में बबाए नमस्कार धन्यबाद झाल कर दो